नेक्स्ट क्वेश्चन 2005 का सवाल है। Question says two charges q1 and q2 are placed 30 centimeter apart. As shown in the figure, a third charge Q3 is moved along the arc of a circle of radius uh, 40 centimeter from C to D. हमें बताना है कि चेंज इन potential energy uh, जो हमें दिया हुआ है Q3 divide by four pi epsilon multiplied by some K, हमें इस K की वैल्यू बतानी है। सो K आपका कोई कांस्टेंट है जो कि आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक कांस्टेंट नहीं है, इससे सेपरेट कांस्टेंट। हमें बताना है उस K की वैल्यू क्या होगी। सिंपल सवाल है, थोड़ी सी कैलकुलेशन पर यहाँ करनी पड़ेगी। सो ये अपना सिनेरियो है कि एक चार्ज यहाँ रखा है, एक चार्ज यहाँ रखा है, ये आपका 40 सेंटीमीटर Q3 चार्ज यहाँ रखा हुआ है और यहाँ पे Q1 चार्ज है और यहाँ पे आपका उसको 40 सेंटीमीटर के रेडियस पे हम यहाँ लेके आए, Q3 हमने यहाँ मूव किया है ऐसे, और यहाँ पे 30 सेंटीमीटर पे आपका Q2 चार्ज रखा हुआ है, ये 30 सेंटीमीटर है, राइट। सो उसके बाद Q3 को जब आपने यहाँ मूव किया है तो यहाँ से यहाँ इसका डिस्टेंस हो गया 40 सेंटीमीटर इस लाइन पे। आ, हमें बताना है कि चेंज इन potential energy क्या होएगा। नाउ सिस्टम की जो potential energy है उसको हम पहले लिख सकते हैं। आपकी जो potential energy इनिशियल है उसको आ, इन दोनों चार्जेस की वजह से जो एनर्जी आएगी उसको हम लिख सकते हैं one by four pi epsilon naught. इन दोनों की वजह से आपकी एनर्जी होएगी, ये के आ गया Q one Q two by R, Q one इसका और इसका Q three divided by forty centimetre plus इन दोनों के बीच का डिस्टेंस है, so it will be equal to Q one Q two divided by thirty centimetre, right. Plus इसमें हम potential energy ऐड करेंगे Q2 और Q3 की। नाउ Q2 और Q3 की potential energy के लिए हमें ये डिस्टेंस पता होने की ज़रूरत है और ये जो अपना डिस्टेंस होएगा ये होएगा अंडर रूट ऑफ 40 का square plus under root of 30 का स्क्वायर। नाउ 40 और 30 का स्क्वायर होकर अंडर रूट 50 हो जाएगा, so this will be plus Q two Q three divide by fifty. Now यहाँ पे सारे डिस्टेंसेज, ये सारे वैल्यू ऑफ आर हमने सेंटीमीटर में लिखे हुए हैं, जब ज़रूरत पड़ेगी इसको हम मीटर में बाद में कन्वर्ट कर सकते हैं, ऑलराइट। सो ये आपका इनिशियल potential energy हो गई। नाउ जब आपने इस पार्टिकल को Q3 चार्ज को यहाँ मूव कर दिया तो इसकी जो potential energy फाइनल लिखी जाएगी वो होएगी one by four pi epsilon naught. अच्छा, यहाँ पे जो हम लिख रहे हैं, हम लिख रहे हैं V is equal to K Q by R, ये आपका पोटेंशियल होता है, राइट। और इसी को आप उस चार्ज से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आपकी potential energy आ जाएगी, राइट। सो ये आपकी potential energy यू हो जाएगी। सो, अब Q1 और Q2 के Q1 और Q3 के बीच की जो potential energy है वो होएगी Q1 Q3 divide by forty, because इनके बीच का डिस्टेंस अभी भी 40 सेंटीमीटर है। प्लस Q1 Q2 का आ जाएगा Q1 Q2 divide by thirty, ये डिस्टेंस अभी भी 30 है। और Q1 Q2 और Q3 के बीच में हो जाएगा Q2 Q3 divide by ten, because अब इनके बीच का डिस्टेंस जो है वो 10 बचा है। नाउ हमें यहाँ पे बताना है चेंज इन potential energy, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, delta U will be equal to U F minus U I.
इसमें से हम ये माइनस कर देंगे। जब ये माइनस करेंगे तो ये वाली टर्म और ये वाली टर्म कैंसिल हो जाएगी, सिर्फ ये टर्म बचेगी। So change in potential energy होएगा one by four pi epsilon naught और ब्रैकेट में बचेगा फाइनल में से इनिशियल माइनस कर रहे हैं, Q two Q three common ले लेते हैं, Q two Q three common आ गया। सो ये बचेगा one by ten minus one by fifty. और ये आपका अभी भी ध्यान रखना है हमें सेंटीमीटर में है, ऑलराइट, इसको भी मीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं। ये हंड्रेड बाई ये हो जाएगा, ऑलराइट। और इसको जब हम एलसीएम लेके इसे कैलकुलेट करेंगे तो आपकी जो डेल्टा यू की वैल्यू आएगी, यहाँ कर लेते हैं। So delta U will be equal to Q two Q three divided by four pi epsilon naught multiplied by, इसका जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो एलसीएम यहाँ पे फिफ्टी होएगा, यहाँ वो आपका फाइव माइनस वन फोर, सो ये हो जाए, बचेगा four by fifty multiplied by hundred, ये एट बच जाएगा। So delta U will be equal to eight multiplied by Q two Q three divided by four pi epsilon. अब इसको जो हमें क्या टर्म दी हुई है जिससे हमें कंपेयर करना है, अ, वो है, क्यू थ्री, नहीं, Q three K divide by four pi epsilon naught, K divide by four pi epsilon naught. So इसके बेसिस पे हम कह सकते हैं कि के की वैल्यू जो होएगी वो होएगी eight, eight Q two, alright, so it will be eight Q two. So ये तो which implies K will be equal to eight Q two. So based on this हम कह सकते हैं कि eight Q two option number C would be the right answer.